कि यह वेलकम बैक टू मैं चैनल इसमी सीमा खन्ना कैसे हैं आप उमीद का क्यों अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ जैसा कि आज अपने थम्नील देखा उससे आपको बता चल गया होगा आज मैं किस बारे में बात करने वाली जी हां आज मैं नेल्स के बारे में बात है कि बहुत जादा रिक्वेस्ट था मेरा यह पर्सनल लेवल पर रिक्वेस्ट था विए बच्पन से मेरी चाईज हूर्ट है मेरे रिलेटिव से सब कुछ से मेरे नेल्स के वारे में जरूर पुछते थे जब भी मैं मतलब मिल्स मेरे बड़े होते आप देख सकते हो जो म मेरे नेल्स भी बढ़ आते हैं आप देख सकते हो और मैंने अभी कोई भी नेल पेंट वगरा कुछ नहीं इसमें अप्लाई किया है क्योंकि अगर मैं अप्लाई कर देदी तो आपको मेरे नेल्स की कॉलिटी क्लियर नहीं दिख पाती क्योंकि मैं आपको क्लियर अपने नेल् स्किल मतलब रहता है कई लोगों के लिए कि नेल्स को मेंटेन कर पाना बट मैं आज आपको छोटी-छोटी ऐसे टिप्स दूँगी जिससे कि आपको नेल्स जो है इस तरीके की इस कॉलिटी की नेल्स आपको मिल सके बट फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक जर तरीके से ताकि आपका नेल्स जो है काफी स्ट्रॉंग हो, हेल्दी नेल्स हो तो उसके लिए सबसे जरूरी बात यह होती है कि आप उपने नेल्स की क्लीनिंग में बहुत ज्यादा धिहाद रखोगे और जब भी आप नेल्स को कट करने जा रहे हो उसे पांच मिनट पहले गुन-गुना पानी लोगे एक बाउल में और नेल्स को डुबा कर रखो है कियोंकि मैं कभी भी बिर्फ नेल्स को कट नहीं करती हो पहले उसे दुबा कर रखती हूं, उसके बाद 5 निर्स बाद नेल्स को काट दो यह क्या होता है ? प्रॉपर अच्छे से कटता है नेल्स जो भी है शेप में आता है और आप टाइम तो टाइम नेल्स के पोर्स पे और या कोई भी क्रीम से इसे मालिस करें ताकि जो इसे मालिस करने से यह होता है कि आपके जो नेल्स होते हैं इसमें ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर होता है तो यह मालिस जो करना ना बहुत जरूरी ह मैं डेली नाइट में सूने से पहले मेरे रूटीन में है कि नाइट में जड़ासा भी कोई भी ओई ले सकते हो आप पैरसो टॉइल नारियल कोकोने टॉइल जो होता है आप चाहे तो अगर कुछ नहीं है तो आप वो ले लो उससे मालिस करो या एलोवेरा जेल हो तो उससे आ स्थे एक दिए न श्वाट लो उससे अपर थह सब्सक्राइब कर आप एको इसे अपने नाफुन की अच्छे से मसा जरो तो आप देखो पतले जो है बहुत जादा पतले हो जाते जिसके नाखुन तो उनको ये फायदा होगा कि उनके नाखुन जो है काफी स्ट्रॉंग हो जाएंगे इस तरीके से जैसा मेरा है अब देख सकते हो मैंने भी कई बार ऐसा हुआ है कि मेरे नाखुन बीच में जब प्रेंट थी मैं डिलिव जोग है और अब तो खेर मेरे नाखुन वापत से फुराने फॉर्म में आ गए तो बहुत अच्छा लगता है अगर आपके नाखुन इस तरीके के हो श्ट्रॉंग हो जल्दी ना तूटे क्योंकि हम बहुत महना से नाखुन बढ़ाते हैं और गल्स इस पेसली गर्ल्स है लेडिस उनके नाखुन जब एक बीनाखुन आचे श्ट्रॉण अब नहीं बहुत अच्छा वाई बहुत ठारेक है और श्ट्रॉम करने के लिए अप घृ मसाज कर सकते हो डेईरी और है और उसमें नाखुन को डुबा दे 5-6 मिनट के लिए फिर उसके थोड़े से मालिस कर ले इसे वीक में आप दो बारी करें डेली ना करें तो इससे भी आपके जो नाखुने काफी स्ट्रॉंग होंगे और काफी खुर्शूरत नाखुन आपको मिलेंगे अगर आप चाहते हो कि आपके नाखुन बहुत जल्दी बढ़ जाए आपको ऐसा कई बार ऐसा होता है कि हमें आरा कुछ गेट तोगेदर है या कुछ ऐसा फंक्षन है जिसमें हमारे पास टाइम नहीं है और हमारे नेल्स यूज नहीं करना चाहते हैं हमारे नेल्स की दो बार मॉर्निंग में और इवनिंग में दो बार मसाज करना है तो आप देखो कि आपके नेल्स की ग्रोथ है बहुत जल्दी हो जाएगी ऐस कंपेर टू नॉर्मल जो ग्रोथ होता है उससे अगर आपको जल्दी नेल्स बढ़ाना है तो यह लासुन वाला जो है उपाय ह है बहुत सटिक है जो कि मैं कभी-कभी अपनाती हूं जब मुझे जल्दी नेल्स बढ़े करने होते हैं और अगर मैं नेक्ट बताती हूं टमाटर भी बहुत फाइदेमन होता है नाकुन पर अगर आप जैसे कि कई बर हम किचन में जितनी भी हाउस्वाइब किचन में काम क ह upon अब्या ओब सेREWरा में ओनेटर लेटेमन हेड कर अधाल तब मेंदेन और अच्छा हो जाएगा थिक हो जाएगा और बहुत बीजानी लिखेगा आपको नर्याल ग। जी हाँ नारियल तेल में फैटी एसीड होता है और बहुत सारे कोशब्ट तत्व उसमें मिले होते हैं तो नारियल तेल का प्यूज चाहो तो डेल ही करो आप अगर अपने नाखुन को बहुत ही बीटिफुल और स्ट्रॉग मनाना चाहते हो तो नारियल का यूज करो उससे क्या होते हैं नारियल तेल से भी जो ग्रोथ है बहुत जल्दी होता है तो देखिए ये कुछ हो पाए है जो मैं regular basis पर करती रहती हूँ मैंने सुचे क्यों ना मैं आज आपके साथ शियर करूँ क्योंकि बहुत दिनों से ये डिमांड था कि आप अपने नेल्स को कैसे strong रखते हो बेबी है घर का काम करते हो उसके बार भी आपके नेल्स जो है टूपते नहीं है strong है देखी बेबी की कारण मैंने नेल्स अभी ज़्यादा बड़े नहीं किया हाला कि जितने है मेरे लिए काफी है तो इस तरीके से मैं नेल्स की अपनी जो है मिंडेन करती हूँ और ये एक चीज़ पर जरूर ध्यान देती हूँ कि नेल्स मेरे कभी गंदे ना हो डेली मैं नेल्स को साफ करती हूँ, क्लीन करती हूँ, नेल्स क्लीन होना बहुत जरूरी है अगर आपको नेल्स बड़े करना है स्ट्रॉंग करना है तो इसमें जराभी गंदगी नहीं होनी चाहिए ये नेल्स को हमीशा क्लीन करके रखना है आपको ये चीज़ में बहुत ज्यादा ध्यान दे तो गाइस उमीद करती हूँ आज का जो ये वीडियो है पसंद आया होगा और पसंद आया तो प्लीज कमेंट करकर जरूर बताईएगा और नेक्स टाइम नेल पेंट लगा कर मिलूंगी तो फिर बताईएगा कैसा लग रहा है अभी मुझे आपको कॉलिटी दिखानी थी मुझे नेल्स की ओरिजिनल कॉलिटी नेल्स इसलिए मैंने बिल्कुल भी कुछ इसमें अप्लाई नहीं किया क कोई भी नेल्स पेंट नहीं लगाया ताकि आपके पास कोई भी रॉंग इन्फोमेशन ना जाए तो उमीद करते हूँ Aज का वीडियो जो है पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा रोगों तक शेयर करिये जिन्हें की नेड है तो इस वीडियो का अब मैं यहीं आंकर तीफ जल्दी मिलूगी नेक्स वीडियो में ओके बाई टेक कियर